नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. मेष राशि वालों, जनवरी 2021 आपके जीवन में क्या कुछ बदलाव लेकर आया है, आज हम आपसे यही साझा करेंगे। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। मेष राशि वालों, शनिदेव शश नामक महापुरुष राजयोग बनाकर चलेंगे पूरे साल। दूसरी बात, शनिदेव और बुधदेव इस वर्ष के राजा हैं, तो ऐसे में रोज शाम में ओम शं शनैश्चराय नमः का जप जरूर करें, ये आपके लिए अच्छा होगा। और देवगुरु बृहस्पति का मंत्र ओम ब्रीं बृहस्पतये नमः रोज सुबह नहाने के बाद कम से कम 11 बार जप कीजिए और हल्दी का तिलक अपने माथे पर, कंठ पे या कलाई पे लगाइए। तो हम बात कर रहे हैं जनवरी के महीने की। मंगल देव आपके लग्न में हैं, मांगलिक दोष बनाकर बैठे हुए। राहु आपके धन भाव में रहेंगे और जो चंद्रमा हैं वो चौथे भाव में हैं। केतु शुक्र के साथ आपके आठवें भाव में है। सूर्य और बुध आपके भाग्य भाव में हैं, नौवें भाव में, और गुरु शनि एक साथ दसम भाव में रहेंगे। यानी शुरुआत में जो जनवरी का महीना शुरू होगा ना, तो पहला सप्ताह थोड़ा सा आपके लिए कठिन है, खासकर धन के मामलों में। लेकिन दो तीन दिन के बाद जैसे ही यहाँ पर चीज़ें आपके पक्ष में आने लगेगी, जैसे कि चंद्रमा अभी आपके चौथे भाव में है, अब छठे सातवें भाव में चंद्रमा जैसे ही जाएगी तैसे ही जीवन में बहुत सारी चीज़ें, मुश्किलें दूर होंगी। और यहाँ पर 5 जनवरी के बाद धीरे धीरे चीज़ें आपके पक्ष में आएंगी। हालांकि जो दूसरा सप्ताह है वो आपके लिए बहुत अच्छा है, लेकिन अपने स्वास्थ्य का भी आपको ध्यान रखना होगा। यात्रा के योग बनाएगा, इस बात का ध्यान रखिए, और ख़ासकर जो व्यापारी हैं उनके लिए। लेकिन जैसे ही सूर्य का राशि परिवर्तन होगा तब एक बार फिर से जीवन में मान सम्मान की वृद्धि होगी, वैवाहिक जीवन में सुख और आनंद मिलेगा और काम में स्थिरता भी आ जाएगी। तो जनवरी के महीने के तीसरे सप्ताह में कोई हानि ना हो जाए, इसका भी ध्यान रखिएगा, क्योंकि काम का प्रेशर है, तनाव है और इस तनाव में कहीं कोई डिसीजन गलत ना हो जाए, इसका आपको ध्यान रखना होगा। बहुत सारे काम एक साथ मत करें, एक एक करके काम कंप्लीट करके साइड करें तो ज़्यादा अच्छा है। लेकिन जैसे ही जनवरी का महीना का अंत आएगा, आपको मानसिक रूप से सुख शांति देगा, धन आने के योग बनेगा और ख़ासकर जो विद्यार्थी हैं उनके लिए ज़्यादा अच्छा वक्त रहेगा। आपको आपका जो कॉन्फिडेंस है जो कहीं खो रहा था, एक बार फिर से आपको वापस मिल जाएगा। तो यहाँ जो मेष वाले हैं उनके लिए ये जनवरी का महीना बहुत सारी चीज़ें एकदम से आपके पक्ष में आ जाएगी। पर आइए जानते हैं विस्तार से और क्या होने वाला है बड़ा बदलाव।
तो पहले जानते हैं आपके करियर की बात। तो जनवरी के महीने में दसवें जो घर हैं, यहाँ के जो स्वामी हैं वो शनिदेव अपने ही राशि मकर में हैं और मेष वालों, शनिदेव का यहाँ मकर राशि में रहने से आपके जीवन में उत्साह रहेगा और दसम भाव में देवगुरु बृहस्पति के साथ हैं शनिदेव, इसलिए आपका जो व्यवसायी हैं, आप आप जॉब करते हैं, जो पेशेवर लाइफ है ना, उसमें स्थिरता लाएंगे। लेकिन दूसरे सप्ताह में बुध इनके साथ आ रहे हैं। अब क्या होगा ना, आपके अंदर छिपी हुई जो प्रतिभा है वो बाहर आएगी, रचनात्मक गुण जो है वो बाहर आएंगे और जॉब बदलने के विचार मन में आ सकते हैं। वैसे अगर आप जॉब के लिए प्रयासरत हैं तो प्रयास तेज कर दें, क्योंकि प्रबल संभावना है कि आपको मनचाही नौकरी मिल ही जाए। आपका प्रदर्शन भी अच्छा रहेगा जॉब में, अपने दम पर आप ऊंचाइयों को छूते नजर आएंगे। अपनी मेहनत, अपने रचनात्मक गुण के बल पर आप बहुत कुछ प्राप्त कर सकते हैं और इस समय रियल एस्टेट, कोयला, खनन उद्योग, कृषि विभाग जैसे चीज़ों में आपको अनुकूल फायदे होंगे। धन के मामलों में यह समय संतुलन भरा रहेगा, क्योंकि शुरुआत में आपकी आर्थिक स्थिति थोड़ा सा गड़बड़ है, लेकिन दूसरे सप्ताह में आप देखिएगा कि आपके धन के मामले अच्छे हो रहे हैं। और जो आपके शनिदेव हैं ना, यहाँ आपके जीवन में आय बढ़ाएंगे, आर्थिक लाभ होगा और इस समय काम करने का तरीका आपका बहुत संतुलन भरा रहेगा। कोई प्रभावशाली व्यक्ति ऐसा मिलेगा जो आपको मदद करे और फिर आपका जो जीवन है वो प्रॉफिट की ओर चल पड़े। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य के मामलों में थोड़ा सा अगर लंबे समय से आप बीमार हैं तो अपना और ख्याल रखें और इस समय खान पान का ध्यान दें। अब आपके लग्न में पहले भाव में मंगल बैठे हैं तो यकीनन थोड़ा सा आपके ऊपर प्रेशर है, यानी ब्लड प्रेशर जैसी चीज़ें बढ़ी भी रहेगी, थोड़ा गर्मी है, थोड़ा सा दिमाग गर्म रहेगा, तो थोड़ा सा यहाँ पर शांत रहने का प्रयास करें और हनुमान चालीसा पढ़कर ही दिन की शुरुआत करें, क्योंकि इनसे आपको बचना होगा और अपने स्वभाव में मधुरता लाइए। तो जनवरी का महीना थोड़ा सा स्वास्थ्य को लेकर उतार चढ़ाव देगा। अब अगर हम आपके वैवाहिक जीवन की बात करें तो देखिए सामान्य है, इस समय आपके अंदर कॉन्फिडेंस है। प्यार की बात करें तो आप को ज़रूरत से ज़्यादा किसी पर उम्मीद नहीं रखना चाहिए। अब ठीक है, आपका लव है, आपके साथ है, लेकिन लव ही हर कुछ बात कहे, वही आपसे प्यार से बात करे, नहीं, ये चीज़ें आपके अंदर भी होना होगा, नहीं तो फिर रिश्ता नीरस हो जाएगा। तो संतुलन बना के चलिए, तभी आप दोनों खुश रहेंगे, आनंद से रहेंगे। जो वैवाहिक जीवन, जो दंपत्ति हैं, अब लग्न में मंगल है तो वैवाहिक जीवन में परेशानी देंगे, गलतफहमी हो सकती है, एक दूसरे की बातें आपको हो सकता है समझ में ना आए और दूसरे सप्ताह में शुक्र का गोचर जो है आपके जीवन में फिर से खुशियाँ लाएगा। अब जीवन साथी के साथ रिश्तों में बहुत हद तक कटुता दूर हो जाएगी और यहाँ जो लग्न में मंगल है, सातवें घर पे दृष्टि है, तो जीवन साथी के प्रति आपके जीवन में जोश देगा। कुल मिलाकर लव लाइफ अच्छा है, वैवाहिक जीवन को थोड़ा सा संभालना है। पारिवारिक जीवन में खुशियां हैं, क्योंकि अपनों के साथ आपकी दूरियां कम होगी, मनमुटाव कम होंगे और इस समय घर में कोई मेहमान आ सकता है, या तो संतान के रूप में या फिर आपके जीवन में आपके जीवन साथी के रूप में। और आखिरी जो जनवरी के महीने का सप्ताह होगा ना, दोस्तों के साथ समय बेहतर व्यतीत होगा। जो व्यापारी हैं उनके लिए भी ये समय अच्छा है, लेकिन सावधानी के साथ चलिएगा। पुरानी लड़ाई झगड़े बेवजह के बहस में मत पड़िएगा, नहीं तो फिर दिक्कत आएगी। तो छोटी छोटी चीज़ों का अगर आप ध्यान रखें तो ज़्यादा अच्छा है। और अपने पिता या किसी भी बड़े लोगों से बात करते समय आप मनमुटाव ना होने दें, बल्कि उनका इज्जत करें। वो क्या कहना चाहते हैं ये ज़रूर समझने का प्रयास करें। क्या करें कि सब कुछ अच्छा हो जाए। वैसे तो आप कहेंगे बहुत सारे उपाय बता दिए। देखिए, छोटी छोटी चीज़ों का अगर आप नहीं भी, रोज़ भी नहीं भी करते हैं तो सप्ताह में एक भी दिन कर लिया करें तो राहत मिलेगी। वैसे भी सूर्य आपके राशि के स्वामी हैं, तो भगवान सूर्य को आपको रोज़ प्रणाम करना चाहिए पूरा लाइफ। और सत्ताईस बार गायत्री मंत्र पढ़ें तो भटकाव से बचिएगा, सही समय पर सही डिसीजन ले पाइएगा और दैव योग से कभी आप अकेले नहीं रहिएगा, कहीं ना कहीं से सहायता मिलती चली जाएगी। तो ये महीना आपके जीवन को बदलने वाला है, आपको भी थोड़ा सा आगे बढ़ना है और जो अच्छा वक्त है उसका सदुपयोग करें। जहाँ लगे कि गड़बड़ हो रहा है वहाँ पर शांत रहें, क्योंकि मौन से बड़ा और कुछ दवा हो ही नहीं सकता, ये तो आपको भी पता है। फिलहाल विदा लेते हैं। हर हर महादेव।